BIOPLASGEN 11 BIOPLASGEN 11 homeopathic की ये वो मेडिसिन है जो कि ट्रीट करती है fever को किसी भी किस्म की इन्फेक्शन की वजह से जो जिस्म में हो जाता है। ये वो डिफेंस मैकेनिज़्म बॉडी को फ़राहम करता है जिससे हमारी बॉडी का टेम्परेचर जो रेज़ हुआ होता है, जिस टॉक्सिसिटी की वजह से उसको ये कम करने में मुआविन साबित होता है। बेस्ट क्योर है, आप इसका इस्तेमाल लाजमी कीजिए। अगर आपको fever है, फेरम फॉस, कालियम फॉस, ये वो काली म्योर और नेट्रम म्योर, काली सल्फ, नेट्रियम सल्फ, ये वो मेडिसिन्स हैं इसके अंदर जो कि ये वो सॉल्ट्स हैं जो कि हमारी बॉडी में जब पहुंचते हैं तो एक बेहतरीन जो है वो केमिकल रिएक्शन करते हैं और डिफेंस सिस्टम को जो है वो एक्टिवेट करते हैं जो कि बीमारी के ख़िलाफ़ लड़ते हैं। ऐसा बुखार जिसके साथ सर्दी लगना, बुखार हो जाना, अचानक स्वेलिंग का हो जाना या अचानक जो है वो नमूनिया का हो जाना, उसमें भी ये कारामद साबित है। आप इसका जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी किसी भी किस्म की वजह से अगर आपको बुखार है तो आप इसकी टैबलेट्स का इस्तेमाल लाजमी कीजिए। अडल्ट्स जो हैं वो चार टैबलेट्स दिन में चार मरतबा दिन में हर तीन घंटे के बाद लेंगे और बच्चे जो हैं वो दो टैबलेट्स लेंगे हर जो है वो दो घंटे के बाद ले लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसके अलावा आप इसको जो है वो अपनी जो है वो फैमिली में भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं, इजीली डिज़ोल्व हो जाती है टंग पे अगर आप रखें और ये तैयार शुदा होती है। इसमें किसी भी किस्म की जो है वो आपको ड्रॉप्स डालने की ज़रूरत नहीं है इन टैबलेट्स पे। आप ये इजीली ये तैयार शुदा होते हैं, ये टैबलेट्स आप इजीली अवेलेबल भी हैं होम्योपैथिक स्टोर्स पे, आप इसको बाय कर सकते हैं। पाकिस्तान हो या पाकिस्तान से बाहर की कोई भी कंट्री हो, वहाँ से इजीली अवेलेबल ये मिल जाती हैं। बच्चों में बुखार की नौइयत को जो है ये कम करती है। आप जैसे ही देखें कि बच्चों को बुखार हो रहा है, एक्यूट कंडीशन में है, आप इसका इस्तेमाल कराना शुरू कर दीजिए। दिन में तीन से चार मरतबा आप बच्चों को देना शुरू कर दीजिए। इससे जो है वो उनका बुखार ज़्यादा तेज़ नहीं होगा और आपको ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी नहीं होंगी। इसके साथ साथ आप अगर देखते हैं कि मेडिसिन का इस्तेमाल, एंटीबायोटिक की मेडिसिन के इस्तेमाल से अगर बच्चों में प्रॉब्लम्स ज़्यादा हो रही हैं तो डॉक्टर से मशवरा करके आप जो है वो अपनी होम्योपैथिक की मेडिसिन पे शिफ्ट हो सकते हैं। आप इसका इस्तेमाल एक्यूट कंडीशन में लाजमी कीजिए क्योंकि इसका इस्तेमाल जो है एक्यूट कंडीशन में बहुत जल्दी असर करता है। एक्यूट कंडीशन में इस्तेमाल लाजमी कीजिए। इसके अलावा BIOPLASGEN no.11 ये आप याद रखिए, मेड इन जर्मनी है, डॉक्टर विल्मार विल्मार शवाबे के नाम से आपको ये इजीली मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों तक ज़रूर शेयर कीजिए। अपना ढेरों ख्याल रखिए और अपना और बच्चों का लाजमी ख्याल रखिए। मौसम सर्द में उन्हें बहुत ख्याल रखें।